पिछली कड़ियों में हम चर्चा कर चुके हैं कि अकबर की मां ने मक्का में एक पीर के दर्शन करने के लिए मिर्जा शरफुद्दीन के दुपट्टे से अपने आंचल का छोर बांध लिया। अकबर को यह बात पता लग गई और उसने मिर्जा शरफुद्दीन को खत्म करने की आज्ञा दी। इस पर मेड़ता के शासक जयमल एवं उसके पुत्र सादुल ने मिर्जा शरफुद्दीन का साथ देने का निश्चय किया, जिसके कारण राजकुमार सादुल तो अकबर की सेना द्वारा मारा गया और राव जयमल मिर्जा शरफुद्दीन को सिरोही के राव की सुरक्षा में पहुंचाने के बाद मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह की सेवा में उपस्थित हुआ। महाराणा उदय सिंह ने जयमल को बदनौर, करहेड़ा और कोठरिया की जागीरें प्रदान की। इस घटना के दो साल बाद जब ईस्वी 1565 में अकबर ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया, तब महाराणा उदय सिंह ने जयमल राठौड़ को चित्तौड़ का दुर्गपति नियुक्त किया तथा स्वयं जंगलों में चले गए। जयमल राठौड़ चित्तौड़ दुर्ग की रक्षा करते हुए अकबर द्वारा चलाई गई बंदूक की गोली से घायल हो गया तथा उसने केसरिया करके अकबर के सैनिकों को मारते हुए वीर गति प्राप्त की। इस प्रकार अकबर मेड़ता राज्य को तो निगल गया, किंतु वह जयमल की वीरता से इतना प्रभावित हुआ कि उसने जयमल एवं उसके बहनोई फत्ता सिसोदिया की हाथियों पर सवार मूर्तियां बनवाकर आगरा के लाल किले के दरवाजे पर स्थापित करवाईं। राव जयमल के मेड़ता छोड़कर चले जाने से मेड़ता का राज्य बिना शासक के हो गया। अकबर ने हुसैन कुली खां को नागौर एवं मेड़ता का सूबेदार बनाया, किंतु राव जयमल का छोटा भाई जगमाल अकबर की सेवा में पहुंचा और उसने अकबर से प्रार्थना की कि मेड़ता का राज्य मेरे बाप दादाओं द्वारा बनाया गया राज्य है, इसलिए मुझे मेड़ता का राज्य सौंप दिया जाए। मैं पहले भी मेड़ता का शासक रह चुका हूँ तथा शाही सेवा करने को तैयार हूँ। जगमाल की प्रार्थना पर अकबर ने जगमाल को मेड़ता का शासक बना दिया। दर्शकों को स्मरण होगा कि जगमाल पहले भी मेड़ता का शासक रह चुका था। यह कितने आश्चर्य की बात है कि कुछ साल पहले ही जोधपुर के राव मालदेव ने मेड़ता के राव जयमल को हटाकर जयमल के छोटे भाई जगमाल को मेड़ता का शासक बनाया था और उसके बाद अकबर ने जगमाल को हटाकर राव जयमल को पुनः मेड़ता का राजा बनाया था।
कुछ ही समय में परिस्थितियों ने इतनी तेज़ी से पलटा खाया कि अकबर ने राव जयमल को मेड़ता की गद्दी से उतारकर पुनः राव जगमाल को मेड़ता का शासक नियुक्त कर दिया। संभवतः इसीलिए कहा गया है कि राजनीति में कोई स्थायी शत्रु या मित्र नहीं होता। ईस्वी पंद्रह में जयमल की मृत्यु होने पर महाराणा उदय सिंह ने जयमल के पुत्रों सुरत्राण एवं केशवदास को मेवाड़ में जागीरें प्रदान की। लगभग तीन वर्ष तक महाराणा की सेवा करने के बाद इन दोनों भाइयों के मन में अपनी पैतृक भूमि मेड़ता को फिर से प्राप्त करने की इच्छा हुई। इस पर वे दोनों अकबर की सेवा में उपस्थित हुए तथा उससे प्रार्थना की कि यदि हमें हमारे पिता का राज्य सौंप दिया जाए तो हम शाही सेवा में आने को तैयार हैं। अकबर ने राव जयमल के पुत्रों को मेड़ता देने से मना कर दिया, किंतु जयमल के ज्येष्ठ पुत्र सुरत्राण को रणथंभौर के निकट मलारणा का परगना प्रदान किया। इन दोनों भाइयों ने नौ वर्ष तक अकबर की निष्ठा से सेवा की। इस अवधि में वे जोधपुर के राव चंद्रसेन तथा सोजत के कल्ला राठौड़ के विरुद्ध सैनिक अभियानों में बड़ी स्वामी भक्ति एवं वीरता प्रदर्शित करते रहे। इन दोनों भाइयों की निष्ठापूर्ण वीरता से प्रभावित होकर अकबर ने उन्हें उनके पिता राव जयमल का राज्य फिर से लौटा दिया तथा जयमल के बड़े पुत्र सुरत्राण को मेड़ता का शासक बना दिया। उन्होंने अपने भाई बंधुओं को जागीरें प्रदान की तथा कई गाँव दे दिए। सुरत्राण का छोटा भाई केशवदास चाहता था कि उसे आधा राज्य मिले, किंतु अकबर ने केशवदास को आधा मेड़ता देने से मना कर दिया। इस पर सुरत्राण के असंतुष्ट सामंत नरहर दास ने केशवदास की तरफ़ से अकबर के दरबार में नया प्रस्ताव भेजा। नरहर दास ने केशवदास की पुत्री का विवाह अकबर से करवाकर अकबर से आधा मेड़ता केशवदास के नाम लिखवा लिया। केशवदास मेड़ता कोट में और सुरत्राण मालकोट में रहने लगा। केशवदास ने नरहरदास को रिया तथा पाटू की बड़ी जागीरें प्रदान की। मेड़ता में दो शासक हो जाने से मेड़ता के राठौड़ दो गुटों में बंट गए। ये दोनों गुट आपस में लड़कर अपनी शक्ति क्षीण करने लगे। जब इनकी शक्ति क्षीण हो गई तो अकबर के दरबार में भी उनका महत्व कम हो गया।
marwar रा परगनारी विगत में लिखा है कि एक बार अकबर की धाय गुजरात गई। जब वह गुजरात से आगरा लौट रही थी तो सिरोही का राव धाय को पहुँचाने के लिए सिरोही से मेड़ता तक गया। अकबर की धाय कुछ दिनों तक मेड़ता में रुकी रही तथा उसने मेड़ता के शासकों से अनुरोध किया कि वे धाय को Amber तक पहुँचाने का प्रबंध करें। मेड़ता में दो शासक हो गए थे और दोनों ही यह ज़िम्मेदारी अपने ऊपर लेने की बजाय एक दूसरे पर डालने लगे। अंत में उन्होंने अकबर की धाय के आदेश मानने से मना कर दिया तथा उससे कहा कि तेरे जैसी कई रांडें घूमती हैं, तुझे कौन पहुँचाने जाए। marwar में यह शब्द वेश्या के लिए प्रयुक्त होता है। इस समय तक अकबर की धाय माहम अनगा तो मृत्यु को प्राप्त हो चुकी थी, इसलिए यह प्रकरण जीजी अनगा से संबंधित होना चाहिए। अकबर की धाय तो मेड़ता से चली गई, किंतु उसने यह सारा प्रकरण आगरा पहुंचकर अकबर को बताया। अकबर ने उसी समय आदेश जारी किए कि उन दोनों भाइयों को मेड़ता से निकाल दिया जाए। शाही सेना एक बार फिर मेड़ता पहुँची तथा उसने सुरताण एवं केशवदास को मेड़ता से निकाल दिया। सुरताण एवं केशवदास द्वारा बहुत प्रयास किए जाने पर अंततः ईसवी पंद्रह में अकबर ने दोनों भाइयों को फिर से आधा आधा मेड़ता प्रदान कर दिया। ईसवी पंद्रह में बड़े भाई सुरताण का निधन हो गया तथा उसका पुत्र बालभद्र आधे मेड़ता का स्वामी हुआ। इसके साथ ही अकबर ने उसकी नियुक्ति दक्षिण के मोर्चे पर कर दी, जहाँ ईसवी पंद्रह में किसी मुगल ने राजा बालभद्र की हत्या कर दी। इस कारण बालभद्र के छोटे भाई गोपाल दास को उसकी जगह आधे मेड़ता का शासक बनाया गया। आधा मेड़ता गोपाल दास के चाचा केशवदास के पास रहा। जब ईसवी 1599 में हबशियों ने बीड़ नगर पर आक्रमण किया तो अकबर ने केशवदास एवं गोपालदास को हबशियों से लड़ने के लिए भेजा। इस युद्ध में चाचा भतीजे दोनों ही रणखेत रहे। इस कारण अकबर ने मेड़ता का आधा हिस्सा केशवदास के पुत्र कान्हदास को तथा आधा हिस्सा गोपालदास के पुत्र जगन्नाथ को प्रदान किया।
kachhwaha राजा रामदास जगन्नाथ से बहुत द्वेष रखता था। उसने अकबर से जगन्नाथ की बहुत सी शिकायतें की। इससे अकबर ने जगन्नाथ का आधा मेड़ता जब्त कर लिया तथा उसे जोधपुर नरेश सूर सिंह को जागीर के रूप में दे दिया। जगन्नाथ को नागौर परगने में ऋण की पट्टी दे दी गई। इस पर किसी कवि ने टिप्पणी करते हुए लिखा, ईडाणी सी पागड़ी, तुलिया जिसड़ा हाथ, भलो गमायो मेड़ तो दुबलिया जगन्नाथ। अर्थात हे जगन्नाथ, तू इतना दुबला पतला है कि तेरे सिर की पगड़ी ईडाणी जैसी दिखती है और तेरे हाथ तूलिका जितने पतले हैं। इस कारण तूने मेड़ता गंवा दिया। धीरे धीरे मेड़ता राज्य का स्वतंत्र अस्तित्व ही समाप्त हो गया, जिसकी स्थापना जोधपुर के राव जोधा के पुत्र राव दूदा ने ईसवी चौदह में की थी। अगली कड़ी में देखिए, जोधपुर राजवंश की फूट का लाभ उठाकर अकबर ने जोधपुर पर अधिकार कर लिया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।